अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ विंटर की बहुत ही ख़ास रेसिपी। तो आज हम बनाने जा रहे हैं आलू पालक की बहुत ही टेस्टी रेसिपी। पालक जो है सर्दियों में बहुत अच्छा और फ्रेश मिलता है, तो ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो अब मैंने ले ली यहाँ पर कुछ कटी हुई चीज़ें। तो मैंने ली है हरी मिर्चें यहाँ पर कटी हुई, प्याज ले ली है मैंने और लहसुन अदरक काट के ले लिया है। एक इंच अदरक का टुकड़ा वो मैंने कट किया है और लहसुन जो है चार से पाँच जो है वो कट कर लिए हैं। और मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर मैंने एक कढ़ाई में तेल डाल लिया है, थ्री टेबल स्पून मैंने इसमें तेल ऐड करा है। मैं ज़ीरा डाल रही हूँ। ज़ीरा डालने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी लहसुन और अदरक। इनको डाल के अच्छे से फ्राई कर लेना है हमें और इसको हल्की आंच पे ही बस फ्राई करना है, ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना, बस हल्का सा गोल्डन करना है। ज़्यादा ब्राउन करने से जो है टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर हल्की आंच पे बस इसको हल्का सा हम गोल्डन कर लेंगे। और अब आप देख सकते हैं ये हल्का सा जो है गोल्डन हो चुका है, पक गया है ये। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ प्याज। यहाँ पर प्याज को डाल के जो है अच्छे से यहाँ पर हमें गोल्डन कर लेना है इसको लहसुन और अदरक के साथ। और यहाँ पर जो है मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज कट करके डाली है, ज़्यादा प्याज नहीं कट करी क्योंकि मेरे पास जो है आधा किलो पालक था, इसलिए सिर्फ मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज कट करी है। ज़्यादा प्याज डालने से जो है ये मीठा हो जाता सालन। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो सूखी लाल मिर्ची। इसको जो है मैंने पहले ऐड इसलिए नहीं करा क्योंकि इसका कलर जो है बिल्कुल चेंज हो जाता, इसलिए मैं इसको बीच में ऐड कर रही हूँ। इसका कलर जो है ऐसा ही रहेगा। और फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी हरी मिर्ची। हरी मिर्ची जो है मैं यहाँ पर मैंने पहले ही कट कर रखी थी, जितना आपको तीखा खाना पसंद हो उसके हिसाब से आप इसमें हरी मिर्ची ऐड कर सकते हैं। तो अब मैं इसको डाल के अच्छे से फ्राई कर लेना है। हम हरी मिर्ची और प्याज को दोनों चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसको जो है हल्की आंच पे ही फ्राई करना है, ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करनी, फिर एकदम से ये जल जाएगा। इसलिए हल्की आंच पे इसको अच्छे से फ्राई कर लें, हल्का सा गोल्डन ही करना है बस, ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है इसको। अब देखिए यहाँ पर ये हो चुका है। मैं इसमें डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के आलू कट किए हुए। तो मैंने यहाँ पर ट्रायंगल शेप में आलू कट कर लिए हैं। अब इनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। फ्राई करने से जो है इनका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। तो इनको दो से तीन मिनट फ्राई कर लेना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मसाले। तो सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ नमक। नमक आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देना है इसमें। वन टीस्पून इसमें धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी हल्दी। हल्दी जो है सिर्फ हमें बहुत थोड़ी सी ऐड करनी है, दो से तीन पिंच हल्दी ऐड कर रही हूँ मैं इसमें। अब ये सारे मसाले डालने के बाद जो है अच्छे से मिक्स कर लेना है, इनको अच्छे से भून लेना है ताकि इन मसालों का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो इससे भूनने से जो है मसालों का स्मेल और कच्चापन निकल जाएगा। तो इसको दो से तीन मिनट ऐसे ही भून लेंगे। फिर मैं इसमें थोड़ा सा जो है पानी ऐड कर दूँगी ताकि पानी से जो है और अच्छे से मसाला हमारा जो है भुन जाए। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है मैंने पानी डाल के इसको अच्छे से भूनने के लिए रख दिया है। हल्की आंच पे ही मैं इसको भून रही हूँ। और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है कलर कितना अच्छा हो गया है। हल्दी जो है हमने कलर के लिए यूज़ करी थी तो उससे कलर कितना अच्छा आया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाला भी जो है हमारा पूरा अच्छे से भुन चुका है। इसने सारा ऑयल रिलीज़ कर दिया है। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पालक। यहाँ पर मैंने पालक जो है अच्छे से धोकर काट कर रख लिया है और मैंने इसको जो है आधा किलो पालक लिया था, मैंने आपको बताया था। अब मैं इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर दूँगी। आपको जितना पालक बनाना हो आप उसके हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा, लेकिन ये जो आधा किलो की क्वांटिटी है बहुत कम हो जाती है बनकर। एक या दो या तीन मेंबर ही खा सकते हैं इसको बस ज़्यादा से ज़्यादा। इसलिए अगर आपकी बड़ी फैमिली है तो आप इसको थोड़ा ज़्यादा बनाएं। और जो हरी सब्जियां होती हैं वो भुज के बहुत थोड़ी सी हो जाती हैं, तो इसकी क्वांटिटी ज़्यादा रखें अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो। यहाँ पर आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसकी क्वांटिटी कम होती जा रही है और देखिए कितनी सी रह गई है। और इसमें पानी मैंने नहीं डाला क्योंकि हरी सब्ज़ी में ऑलरेडी पानी होता है, वो खुद रिलीज़ कर देती हैं, तो इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करा है। अब मैं इसको ऐसे ही हल्के हल्के फ्राई कर लूँगी और ऐसे ही हमको इसको पका लेना है। और इसकी क्वांटिटी जो है आप देख सकते हैं और भी ज़्यादा कम हो गई है पहले से। और थोड़ा सा हम इसको पकाएंगे। मैंने इस पर ढक्कन ढक दिया, थोड़ी देर इसको भाप में पका लूँगी। और हमें इसको तब तक पकाना है जब तक और इसका ऑयल जो है अच्छे से रिलीज़ नहीं हो जाता। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसका ढक्कन हटा दिया है और ये देखिए कितने अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। लेकिन इसमें जो है अभी ऑयल अच्छे से रिलीज़ नहीं हुआ है, तो अभी मैं इसको थोड़ी देर और ऐसे ही पका लूँगी। अब मैं इस पर ढक्कन नहीं ढकूँगी, ऐसे ही इसको पका लूँगी सिर्फ। हल्की आंच पे जो है इसको बस ऐसे ही हल्का हल्का कस लेना है, तो इसका ऑयल भी अच्छे से रिलीज़ हो जाएगा, इसका कच्चापन भी निकल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप हमारी सब्ज़ी जो है रेडी हो चुकी है। मैंने इसको तीन से चार मिनट और पकाया है और ये पक्के रेडी हो चुकी है। इसने अच्छे से ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है और आलू और पालक जो है वो भी अच्छे से गल चुके हैं यहाँ पर। और मैंने जो है इसको सर्व कर दिया है। इस पर मैंने घी डाला है, घी से इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। घी डाल के खाओ तो आलू मेथी की सब्ज़ी, आलू पालक की, इस पर घी डाल के बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करें। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप एक बार ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं आपकी रेसिपी कैसे बनी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे कमेंट में बताएं आपको ये नेक्स्ट वीडियो कौन सी रेसिपी पर चाहिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपीज़ के साथ। Thanks for watching.